Hello friends, welcome to my YouTube channel Nisha study point. Guys, आज हम करने वाले हैं Nissim Ezekiel द्वारा लिखी गई एक पोएम फिलोसॉफी। तो Nissim Ezekiel थे जो, ये बहुत बड़े इंग्लिश राइटर थे। इनको father of Indian English poetry के नाम से भी जाना जाता था, क्योंकि इंडिया में मॉडर्न पोइट्री को लाने वाले यही थे। और ये पोइट, प्लेराइट, एडिटर और आर्ट क्रिटिक भी थे। और इनका जन्म 1924 में बॉम्बे में हुआ था और जनवरी 2004 में डेथ हुई थी। इनकी पोइम्स की first book a time to change 1952 में लंदन में पब्लिश हुई थी। और ये जो पोइम है फिलोसॉफी, वो एक शॉर्ट और पावरफुल पोइम है और ईश्वर की इनफाइनाइट मिस्ट्री के बारे में बात करती हैं। लेकिन सारी एक्सप्लेनेशन और इंक्वायरी के बाद भी ये अल्टीमेट ट्रूथ को सामने नहीं ला पाती हैं। ये एक विचारमग्न पोइम है जिसमें पोइट भगवान से पूरी तरह से मिल जाने की बात करता है, एक हो जाने की कोशिश करता है। गाइज, ये पोइम 20 लाइनों की पोइम है और इसमें चार स्टैंजा हैं और एक स्टैंजा में पांच लाइन हैं। तो इस पोइम को शुरू करते हैं। Philosophy, stanza number one. There is a place to which I often go, not by planning to but by a flow. Poet कहते हैं कि वहाँ पर एक ऐसी जगह है जहाँ पर मैं अक्सर चला जाता हूँ, लेकिन मेरे वहाँ जाने की कोई प्लानिंग भी नहीं होती है। बाय ए फ्लो, लेकिन मैं बहता हुआ वहाँ पर चला जाता हूँ। अवे फ्रॉम ऑल एग्जिस्टेंस, ये जो जगह है वो सारे अस्तित्व से दूर है, यानी पोइट अपनी सारी सराउंडिंग्स, अपने आसपास की सराउंडिंग से दूर आ जाता है। टू ए कोल्ड, और वहाँ इमोशंस के लिए कोई जगह नहीं है, वहाँ सब कुछ समझ में आ जाता है। Lucidity whose will is uncontrolled, और वहाँ पर कुछ भी ऐसा नहीं है जो कि समझ में न आए, वहाँ इच्छाओं पर कोई नियंत्रण नहीं है। Here the mills of God are never slow, और वहाँ पर भगवान की जो चक्की है वो कभी भी नहीं रुकती है। पोइट का कहने का मतलब ये है कि भगवान वहाँ पर मेरे साथ हमेशा रहता है, मुझे भगवान की कोई कमी महसूस नहीं होती। Second stanza, the landscape in its geological prime. ये जो लैंडस्केप है इमेजरी प्लेस है जो वो संपन्न है, यानी कि यहाँ पर किसी भी चीज़ की कोई कमी नहीं है, खाने पीने की या किसी और चीज़ की कोई भी कमी नहीं है। डिसोल्व्स टू शो, यहाँ पर सब कुछ है वो घुलनशील है, आपस में घुला हुआ है। इट्स क्यूटिसेंशियल स्लिम, क्यूटिसेंशियल होता है सर्वश्रेष्ठ, सबसे अच्छा, और स्लिम होता है कीचड़। पोइट कहते हैं कि यहाँ पर सब कुछ है वो आपस में घुला हुआ है, जैसे कि कीचड़ रहता है, स्लिम होता है। A million stars are blotted out, I think of each historic passion as a blink, यानी कि तारों को पलक झपकने से पहले ही मिटा दिया गया हो। ब्लोटेड आउट होता है निकाल दिया जाना या मिटा दिया जाना, उन तारों को वाइप आउट कर दिया गया हो। I think of each historic passion as a blink, और यहाँ पर हिस्टोरिक पैशन को, फीलिंग इमोशन हिस्टोरिक इमेज को पॉइंट आउट किया गया हम। वो जो इमेजेस हैं वो मेरी यादों में हैं, वो मेरे पलक झपकने से पहले ही निकल जाते हैं। That happen to the sad eye of time, और पोइट उन इमेजरी को सैड बताते हैं क्योंकि वो सब जब होता है तो उनकी आँखें सैड होती हैं, उनकी आँखों से आँसू गिर रहे होते हैं। Stanza number 3, but residues of meaning still remain. Residues होता है अंश, मीनिंग का अंश, यानी कि जो मीनिंग का अंश होता है वो अब भी बच ही जाता है। अब देखा जाए तो पोइम का नाम ही फिलोसॉफी है, तो इसकी हर लाइन में फिलोसॉफिकल बातें हो रही हैं। पोइट कहता है कि हम चीज़ों को कितना भी समझने की कोशिश कर ले, लेकिन उसका जो मीनिंग है वो थोड़ा बहुत तो रह ही जाता है। जैसे कि as darkest myth meander through the pain towards a final formula of light. Meander होता है भूल भुलैया, जैसे कि डार्केस्ट मिथ दर्द, दर्द के उस भूल भुलैया से होकर गुजर रहा है, towards a final formula of light, और अपनी जो अंतिम लाइट है उसकी तरफ आगे बढ़ रहा है। I do reject this clarity of sight, तो पोइट कहते हैं कि मैं इन नज़ारों को, इस दृश्य को रिजेक्ट करता हूँ क्योंकि what can not be explain do not explain, क्योंकि जो चीज़ एक्सप्लेन नहीं की जा सकती उसे एक्सप्लेन करने की कोशिश भी नहीं करनी चाहिए।
क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिनको हम चाह कर भी एक्सप्लेन नहीं कर सकते। जैसे कि अगर हमसे कोई पूछ ही ले, यही पूछ ले कि भगवान क्या है, तो हम उसको मतलब पूरी तरह से डेफिनेशन उसकी नहीं दे पाएंगे, कुछ ना कुछ उससे फिर भी रह ही जाएगा। Stanza number 4, the mundane language of the senses sings its own interpretations. Mundane होता है सिंपल। हमारी जो इंद्रियों की सिंपल लैंग्वेज है वो गाती रहती है अपनी खुद की ही समझ को, मेंटल रिप्रेजेंटिंग को। Common things become by virtue of their commonness an argument against their nakedness. Common चीज़ें अपने ही कॉमननेस के गुण के कारण आर्ग्यूमेंट बन जाती हैं अपनी ही नेकेडनेस के कारण। That dies of cold to find the truth it brings. ये जो आर्गूमेंट मर जाता है कोल्ड न्यूसिडिटी के कारण, यानी कि भावनाओं के मरने से जो सच्चाई होती है, ट्रूथ होता है, वो कम हो जाता है। जैसे कि हम सिंपल सी चीज़ पर ही आर्ग्यूमेंट कर रहे होते हैं, लेकिन उसमें ह्यूमन इमोशन को ही निकाल दिया जाए तो सारा जो मैटर है वो वहीं पर ख़त्म हो जाता है, तो फिर कहने के लिए कुछ बचता ही नहीं है। सो गाइज, ये जो हमारी पोएम है फिलोसॉफी, वो कंप्लीट हो चुकी है। आप कमेंट्स में बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी और आप कौन से और नए टॉपिक्स पर वीडियो पाना चाहते हैं वो मुझे कमेंट्स में बताएं।